चंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिक्टी कहा की होना चाहिए? किस जगहा पर बनाना चाहिए? मिक्टी में केसा जल मिलाना चाहिए? जब शिविलिंग का निर्माण करें चंकर के शिविलिंग को जब बनाए तो सबसे पहले केसे बनाए? उस तक का विधान श्यों महा पुराण में क्यारे की मिट् JAM जिस मिट्टी पर कुई गन्दगी ना करी गोई हो ऐसी जगहा का कोई BHAGB मिट्टी का लाए जहां कोई गन्दगी ना करी हो श्यों महा कुरान की कता खिर देखो पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कथाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मट्टी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मट्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तैयार करा जाए उसका विधान बढ़नन नहीं कर पाए परंथू आज कथा निकलिए तो उसको सुने कियारे की मिट्टी मतलब जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गयो एसी जगा की मिट्टी को लेकर जाए और मिट्टी को लाने के बाद खोड़ा पान कंलिया कि अगरत य मिक इत्र अगर को दूध बी और मिट्टी को और मिट्पाघसी ऑन मिट्ट अस पानिग हुआ का प्त्र ही तो जल के अंदर पानी प्रवाणि प्रवाब आधू दीन बात बनाए और उस समय पर मिटिका सिचन ऐसी अधर नहीं कि भूझ पंदरा दिन बाद बना हाट बात बना आए दस दिन बात बना और उस समय पर मिट्टी का सिचन इस तमाय फिर का जिस दिन शिवलिंग का निरमान करो उस दिन राताहा में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म मोहरत में मिट्टी को बलादो किस पानी से गलाना है उसका भी प्रमानक उसका भी सास्त्रवन्यंतर है किस जल से गलाया जा है तो यह महापुरान की कथा करती है अगर आपको आज शिवलिंग का निरमान करना है शाम को आप शिवलिंग का निरमान कर रहे हो तो अपने पानी का जो मटका होता है हंडा होता ह रसोई घर में जहां पानी भर कर रखते हो उसके नजदीक में एक तलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को ले कर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा पंदरा मिन पर वो चल वार चाड़ा हो उसके घर और परिंडे के पास पित्रों का निवास होता है अनकूंणा पित्र सब रसोई घर के भीतर जिराजमान होते हैं क्याता है तोime की देयो टाएक समय के लिए एक छण के लिए हमारे रसोई घर में प्रवेश करते हैं इसलिए रसोई घर को तुम पूरे घर को सच्छ रखो ना रखो पूरे घर को तुम साफ रखो ना रखो पर रसोई घर एक्टम क्लीन होना चाहिए साफ होना चाहिए सच्छ होना चाहिए आज के जमाने में है आंफिर दूली होते थे जब चूला होता था तोम पातिव शिवलिंग का निरवार्ण सावन के महीने में अगर आप शिवलिंग बनाते है संम आरकों शिवलिंग बनाते हैं तो नहीं द्यानне किया करना है नच्टि को लाना है यह चिंटा जटा जरूर देना कि हम घर में लेकर आए और जखले को अधिवस्टा होना जल कचिए अवस्य फिर उसको रख दें पंदरा दिन बाद बनाओ चार दिन बाद बनाओ तीन बाद बनाओ तो दिन बाद बनाओ शिवलिंग जब बनाओ तब उस मिठी को जो कलस्ट आपने रस्वई घर में रखा है चावल का दाना रखकर प्लेट के ऊपर अर्थाथ उस क बनकी उसका बर्णन क्या ऻूटा इसकंद पुर्ण अगन्यरी अजम ले लिया गया वंडनन की आ गया जब उसका समी का भाव हो जाता है पूरे 24 घंटे के अंदर में तो यह लिए पिस्को की देवत आते हैं तो वो कर दाताु सारा भाय उस तारी वसकal में में पूंजल जब हो जल्प इसमित्रि कव हो जाती है फॉर्ण सअचे दी पती करने के लायक हो जाती है निर्मित करने के लायक हो पानी में सबसे पहले शिविलिंग बनाने से पहले पात्र को पात्र जो होता है उसके नीचे बेलफ़क रखेंगा पात्र जिसके जहला आजा स्वयम गंगा शिवकी जटा में और आप संकर के शिवलिंगा अंधरमान कर रहे हों कोई साध्यान नहीं है स्वयम ठीदेश्व आप प्रदेश्वर सहीता के अंतरगत पने कि ब्रहमा रो विष्णु ब्रहमा उपर जा रहे हैं बगवान विष्णु नीचे जारे तो पता नी कर पर है कि यहां चरंद का परोंशी का अ तो जाने है खतेश्यम प्रुब आदरन बावाद पेल पत्र भी शिदा भाद और इस पेल पत्र की जो टंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है थाली की उत्र जब आप शिवलिंग का निर्माद का इसके उपर जो गलाई में मिटती है वो डाल बीजा और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का सुरूप बनाने के बाद उसी शिवलिंग के फास्त है और मिट्टी डाल लीजिया फिर जलाधाने का निर्मित हो गई शंकर जी का संपूर्ण परिवार शिवलिंग में रखाया आपको पहले निर्मित हो गई शंकर जी का संपूर्ण परिवार शिवलिंग में रखाया आपको पहले भगवान भूत अधिपति भूत एश्वर भगवान शिवर का स्वंखोण परिवार शिबलिंग में पहले भी करना ने कहा आज फिर आपको वर्णन कर देते हैं जेसे ये जला धारी ये गोल ये चरण है ये शिबलिंग है जहांसे पानी नीचे गिर रहा है इसके राइट भाग में श्री गणेज जी का इस्थान लेवत भाग में श्रीकार्थी के बीच में जो एक मोटी सी लाइन होती है जला घारी में वो पार्वती जी के सुंदर उत्री अशुक सुंदरी का है शंकर जी के उपर टिकोनी रखी रेती है उसके उपर से जल बूंद बूंद नीचे गिरता है यह पानी बूंद बूंद नीचे गिरता है यह आप कलस से जल चड़ाते हो या आप संगी से जल चड़ाते हो तो यह पानी किर रहा है यह संकर भगवान की पाच पुत्रिया जया विशहरा, शामरी बारी, दो तली और देव, ये संकर जी की पाच बेटियां भी है, और पार्वती भी, अर्थार शिव जी के परिवार में आपको गणेजी की पूजन अलग करने जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी, संकर के परिवार में पार्वती जी की पूजन अलग करने की जरुवत नहीं पड़ेगी, कार्थी के की पूजन अलग जाकर करने की जरुवत नहीं है, संकर का परिवार संकर के शिवलिंग के साथ में उस जलाधारी में संपोर्ण परिवार संकर का विराज माने है, संपोर्ण पूरा परिबारे मारा फिर वही बात आई ध्यान दीजिएगा जिस व्यक्ति को नीद ना आवे रातरी को सोते समय टेबलेट खाने की जरुवत नहीं संकर भगवान की पांच पुत्रियों का नाम लीजिए जया आत में जलो पलंग पर बेठो जला हात में लिया जया आचमंतर विशहरा आचमंतर चामली बारी आचमंतर दौतली आचमंतर पोर्देव यह संकर की जो पांच को सुप प्रदान कर दो लड़का लड़की का हाथ उस बिंदी पर रगवाजो उसका नाम गोत्र बोलो उसी हल्दी में उसके हाथ बील्य करवाजो और पीपल के पेड़ पर उस हाथ के पात चाहपे पड़वाजो तीन मन्हें में विवापक प्क हो जाता है उसका इतना अशुक सुंदरी के उस कि अधाना को कुछ साज रहे हैं कि निर्मित अधा शिवलिंग एक बार सब जितने भी टीवी पर वेठे हैं सम्मों के में कठा सुन रहे हैं कि Facebook YouTube पर सुन रहे हैं एक बार साथ में समझें वापिस निर्मान को शिवलिंग के निर्मान को जल्का ढटा दिया रखा जいました आधा गटा पनदा मिट 20 मिंट पहले उसी पानी चोच भी लाखरा उसको घीला करा है उसका निर्मान सब्सें से वेल्य पद्री ड़िवका लख अधि निर्मान और अधिर शिवलिंग का निर्मान तो एज़ला धारी के निर्मान और शिवलिंग अब शेक करें और एक बात याद रखना पार्थिव शिवलिंग का अगर निर्मान करा है तो आपको वो पार्थिव शिवलिंग को रात्री होने से पहले विसर्जन होना ज़रूरी है हाँ अगर कोई शिवरात्री का दिन है तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो हर्ताली का तीज का दिन है पूरी रात रख सकते हो बड़ी तीज है छोटी तीज है आप शिवलिंग बनाए हो तो आप पूरी रात रख सकते हो विशेश कोई उस सब है स्रामन का महिना है पूरी साथ रख सकते हैं पर बाती के समय अगर आप शिवलिंग का निर्मान करें तो इसको सूर्यस को होने के पहले आप इसको नदी में जल में जलाशे में विसर्जन करें पानी में अपने पात्र को शिवलिंग को जब छोड़े उस समय पर ध्यांद दीजिएगा कि शिवलिंग कि जो जल की धार जिसका उत्तर की और जो जल की धार होती है विसर्जन करते समय वो जल की धार अरधात वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और धाली इस तरह से पकड़ें कि वो भाग हमको जब दाने तो वो भाग हमको दिखे थोड़ा संदा जारा है पानी में डाल दीजिए, वो काम नपून हो जाती है, इसको करते हैं पार्थिव शुवलिंग का निर्मान करना और उसकी अराधर करना. उसकी अराधर करना. कई लोग करते हैं, पना भी लेते हैं, पुजन भी करते हैं, हमारा काम निकुटाइब. कर दियू दियू है